Hello friends, NAMDEV ACADEMY YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो यहाँ पे मैं देखो GEOGRAPHY का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक लाई हूँ, भारत के पर्वत और चोटियाँ। तो इससे रिलेटेड जो QUESTIONS हैं, जितने भी QUESTIONS एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन सभी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट QUESTIONS को इस वीडियो में कंप्लीट कवर किया है। तो फ्रेंड्स वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और जिस किसी क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को आता है उस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर देना है। साथ ही साथ वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। फ्रेंड्स इस टॉपिक की अपन बात करें तो देखो यहाँ पे ये जो बैच चला रखा है ना अपन ने टारगेट बैच, तो ये जो है ना इसमें एक एक सब्जेक्ट को अपन कवर करेंगे। ये किस किस एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है वो भी मैं बता देती हूँ। चाहे वो सेंटर लेवल के कोई से भी एग्ज़ाम हो, चाहे RAILWAY का कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे एसएससी का कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे स्टेट लेवल का कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे एलडीसी का हो, चाहे पुलिस का हो, कोई से भी एग्ज़ाम हो, तो उन जिस किसी एग्ज़ाम में जीके पूछी जाती है ना, हर एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है ये सेशन, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो GEOGRAPHY के इम्पोर्टेंट QUESTIONS आज अपन ने लिए भारत के पर्वत और चोटियाँ टॉपिक से। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। देखो फ्रेंड्स ज़्यादा डिटेल में देखना है ना अगर आपको इन टॉपिक्स को, तो GEOGRAPHY के नाम से मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है, तो उसमें पहले ऑलरेडी मैंने कराए हुए हैं कंप्लीट टॉपिक्स जिसको डिटेल में मैंने समझाया है। तो यहाँ पे अपन क्या करेंगे, देखो फटाफट अपन को रिवीजन करना है ताकि सारे टॉपिक्स का कंप्लीट सब्जेक्ट्स का अपना अच्छा खासा एग्जाम से पहले रिवीजन हो सके, क्योंकि देखो अगले साल वैसे ही इलेक्शन होने हैं, तो एक जो साल है ना कंप्लीट वन ईयर वो अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 2023 बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा आने वाली है, क्योंकि गवर्नमेंट का सीन रहता है ना लास्ट में जाते जाते काफ़ी वैकेंसीज निकालती है, तो इसलिए अच्छे से मेहनत करनी है ताकि सारे सब्जेक्ट्स का अपना अच्छे से रिवीजन हो जाए। चलो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर दो, जिस किसी को आंसर आता है फटाफट से आंसर बताना है आपको कि भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है। ऑप्शन है गॉडविन ऑस्टिन, कामेट, नंदा कोटा या फिर नंदा देवी। ऑप्शंस, चार ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, बोलिएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है। तो भारत की सबसे ऊंची चोटी पूछी गई है जो कि है ऑप्शन ए गाडविन ऑस्टिन। अब देखो ये जो गाडविन ऑस्टिन है ना, इसी को के टू के नाम से भी जाना जाता है। अब इसकी ऊंचाई कितनी है तो वो चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। गाडविन ऑस्टिन जो है इसकी ऊंचाई की अपन बात करें तो ग्यारह मतलब कि आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर ऊंची ये पर्वत चोटी है गाडविन ऑस्टिन, जिसको के टू के नाम से जानते हैं, ठीक है, ये ध्यान रख ली करना।
चलो नेक्स्ट, अब आपसे बोला गया है कि हिमालय पर्वत एक प्रमुख आ, मतलब कि मुख्य प्रकार का है। तो जो हिमालय पर्वत है ना, ये एक मुख्य प्रकार का कैसा पर्वत है ये बताना है। ज्वालामुखी पर्वत, वलित पर्वत, ब्लॉक पर्वत या फिर अवशिष्ट पर्वत का। तो फ्रेंड्स हिमालय पर्वत का एक मुख्य प्रकार क्या है? वलित पर्वत का। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन बी जो है ना वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, वलित पर्वत यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन ज़्यादा डिटेल में देखना है ना आपको तो उसके लिए देखो प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उसमें आप देख लीजिएगा GEOGRAPHY के नाम से। यहाँ पे अपन को फटाफट रिवीजन करना है एक एक क्वेश्चन का। बताओ भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी बताओ कौन सी है? नंदा देवी, नंगा पर्वत, कंचनजंगा या फिर धौलागिरी। तो यहाँ पे जो ऑप्शंस दिए गए हैं इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बोला गया है हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो ये कौन सी है? कंचनजंगा है। कौन सी है? कंचनजंगा। <clears throat> ठीक है, अब यहाँ देखो कंचनजंगा की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसकी ऊंचाई कितनी है, तो ये देखिएगा। वैसे हिमालय की सबसे ऊंची जो है ना वो तो है कौन सी है? के टू है, यानी गॉडविन ऑस्टिन है, ठीक है, ये ध्यान रखना। लेकिन उसके बाद, उसके बाद के टू के बाद कौन सी है दूसरे नंबर पे? कंचनजंगा। बट यहाँ पे के टू ऑप्शन में नहीं है, इसलिए अपन ने ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो के टू जिसको गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं, इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर और कंचनजंगा की बात करें तो इसकी है आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे, यानी कि eight five nine eight metre इसकी क्या है ऊंचाई है कंचनजंगा की, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अब आपको बताना है कि भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है। ऑप्शंस है सह्याद्री, अरावली, हिमालय या सतपुड़ा। इसमें से नवीनतम बताना है। तो देखो भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है, तो राइट आंसर हो जाएगा हिमालय। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा हिमालय। हिमालय ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखो हिमालय की अपन बात करें तो हिमालय की प्रादेशिक विभाजन की बात करें तो वो भी आपको पता होना चाहिए। प्रादेशिक विभाजन जैसे कि पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय, नेपाल हिमालय, असम हिमालय, ये सारी चीज़ें भी आपको थोड़ा सा पता होनी चाहिए, ठीक है। चलो बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं, इनके बारे में डिस्कस होगा आगे, वहाँ डिस्कस करेंगे। निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है? सर्वोच्च पर्वत शिखर, ऑप्शंस देखो, एवरेस्ट, नंगा पर्वत, नंदा देवी या फिर कंचनजंगा। तो भारत का सर्वोच्च पर्वत पूछा गया है तो राइट आंसर हो जाएगा कंचनजंगा। अब यहाँ एवरेस्ट मत कर देना क्योंकि एवरेस्ट भारत में नहीं है, यहाँ पे भारत का पूछा है ना। और भारत का देखो यहाँ पे ऑप्शंस देखो, कंचनजंगा, कंचनजंगा से पहले कौन सा है? के टू, जिसको अपन गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं, उसके बाद है कंचनजंगा। बट के टू ऑप्शन में नहीं है तो इसलिए अपना आंसर क्या हो जाएगा? Kanchenjunga. Option D correct answer हो जाएगा, ये रहा, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ देखो, यहाँ बोला गया है कि काराकोरम Parvat Shreni का पूर्व नाम बताओ। काराकोरम Parvat Shreni जो है ना, इसका पूर्व नाम बोला गया है, तो इसका पूर्व नाम क्या है? तो इसका पूर्व नाम है कृष्णागिरी। क्या है? कृष्णागिरी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। अब एक और चीज ध्यान रखना, काराकोरम की बात हुई है ना, तो ये चीज ध्यान रखना, के टू जिसको अपन क्या बोलते हैं, गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं, वो काराकोरम जो है ना, ये काराकोरम उसकी सर्वोच्च चोटी है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है ना, जो कि भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ये चीज भी ध्यान रख लेना। नेक्स्ट आपसे बोला जा रहा है कि सतलज और काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है। Very very important. Sutlej और काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? तो ये है कुमाऊं हिमालय। कौन सा है? कुमाऊं हिमालय। देखो कुमाऊं हिमालय जो है ना, इसकी लंबाई भी आपको पता होनी चाहिए, जो कि ये 320 किलोमीटर इसकी क्या है, लंबाई है, ठीक है। सतलज और काली नदियों के मध्य स्थित है। अब अपन बात करते हैं पंजाब हिमालय की। तो पंजाब हिमालय जो है ना, इसकी लंबाई जो है 560 किलोमीटर इसकी क्या है, लंबाई है, और ये सिंधु और सतलज नदियों के बीच है। किसके? सिंधु और सतलज। तो सिंधु और सतलज तो डबल एस ध्यान रखना, ठीक है, डबल एस के नाम से याद रह जाएगा, सिंधु और सतलज। कुमाऊं का अपन ने बता ही दिया, कुमाऊं, सतलज और काली नदी, तो सतलज और काली तो एस के से ध्यान रख लेना, सतलज और काली नदियों के बीच, काली नदियों के बीच है, ठीक है। देन अब नेपाल हिमालय की बात करें तो इसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी 800 किलोमीटर इसकी क्या है, लंबाई है, और यह है काली और तीस्ता नदी के मध्य, केटी याद रखना, काली और तीस्ता नदी के मध्य है ना। अब असम हिमालय की बात करें तो इसकी जो लंबाई है वो है 720 किलोमीटर है। कौन सी नदियों के मध्य है? टीडी ध्यान रखना, टीडी, टीडी। अब टीडी क्या है? टी से हो गया तीस्ता और डी, डी से हो गया दिहांग, तीस्ता और दिहांग नदियों के बीच है, ठीक है। अब देखो एक ही क्वेश्चन में कितने सारे आपके डिस्कस हो चुके हैं। ये क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब बताओ किस हिमालय चोटी को सागर माता कहते हैं? Very very important. तो फ्रेंड्स सागर माता की बात करें तो ये माउंट एवरेस्ट को कहते हैं। किसको कहते हैं? माउंट एवरेस्ट को कहते हैं सागर माता। अब यहाँ पे देखो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई भी पूछ सकते हैं, तो 8848 मीटर ऊंचा है, ठीक है, डबल एट फोर एट ध्यान रख लेना, ठीक है ना, ये ध्यान रख लेना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने दिया गया है कि नंदा देवी चोटी है, नंदा देवी चोटी जो है ना ये किसका भाग है, ये पूछा गया है। नंदा देवी चोटी, नंदा देवी चोटी की बात करें तो कुमाऊं हिमालय जो है ना इसका भाग है। और कुमाऊं हिमालय की लंबाई पूछी जाए तो 320 किलोमीटर इसकी लंबाई है। और कौन सी नदियों के बीच में है? सतलज और काली नदी, एस के ध्यान रखना, सतलज और काली नदियों के बीच है, ठीक है। नेक्स्ट अब पूछा गया कुल्लू घाटी निम्न लिखित पर्वत श्रेणियों के मध्य है। कुल्लू घाटी, तो फ्रेंड्स कुल्लू घाटी की अपन बात करें तो ये है धौलाधार और पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के बीच है। किसके बीच है? धौलाधार और पीर पंजाल, ठीक है ना। तो ये जो हिमालय श्रेणी या फिर हम कहें लघु और मध्य हिमालय श्रेणी, तो इस श्रेणी में कौन कौन सी आती है? पीर पंजाल, धौलाधार, मसूरी, नागटिब्बा एवं महाभारत श्रेणी जो है ना ये सारी इसमें आती है, ठीक है। नेक्स्ट आपसे बोला गया है कि उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर, बात करिए उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? तो ये है नंदा देवी। कौन सा है? Nanda Devi. Very very important mark कर लेना, नंदा देवी इस क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नंदा देवी की बात करें ना तो हिमाद्री या फिर हम कहें सर्वोच्च वृहद हिमालय जो है ना, ये ध्यान रख लेना, जो कि हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी है। और ये जो है ना वृहद हिमालय, इसकी ऊंचाई कितनी है? तो औसत ऊंचाई इसकी है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, 6000 मीटर इसकी ऊंचाई है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी मैंने बताई दिया माउंट एवरेस्ट, जो कि है नेपाल में, और ये भी ध्यान रखना। और ये कंचनजंगा, नंगा पर्वत, नंदा देवी, कामेट और ये नामचारवा, ये सारी जो है ना ये क्या है कि ये कुछ महत्वपूर्ण शिखर हैं, ठीक है। किसके हैं वो ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। चलो, शिवालिक श्रेणियों का निर्माण हुआ, शिवालिक श्रेणी जो है ना इसका निर्माण किससे हुआ? तो शिवालिक श्रेणी जो कि हिमालय की नवीनतम भाग है, हिमालय का नवीनतम भाग है शिवालिक श्रेणी, इसका निर्माण किससे हुआ? तो इसका निर्माण हुआ सेनोजोइक। तो आंसर क्या हो जाएगा? सेनोजोइक इस क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। और मतलब कि जो है ना पश्चिम में इनको दून और द्वार भी कहते हैं, ये भी ध्यान रखना थोड़ा सा, है ना। चलो इतना डीपली तो खैर कोई नहीं पूछेगा। हिमालय का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के कौन से राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये है सिक्किम में। अब यहाँ देखो, ये देखो, ये दिखाई दे रहा है, ये रहा कंचनजंगा, यहाँ देखो ये सिक्किम में है, ठीक है। सिक्किम की राजधानी गंगटोक है और इसकी ऊंचाई कितनी है कंचनजंगा की? 8598। भारत में सबसे ऊंचा, इससे भी ऊंचा कौन सा है? के टू, गॉडविन ऑस्टिन।
नेक्स्ट बोला गया है कि निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन Parvat Shreni कौन सी है? इनमें से सबसे प्राचीन पूछी है, हिमालय, अरावली, विंध्याचल या फिर सतपुड़ा। तो राइट आंसर हो जाएगा अरावली। अरावली करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ देखो अरावली की बात करें ना तो ये दिख रहा है, इस चीज को ध्यान रखना। अब अरावली की बात करते हैं, अरावली की पहाड़ियाँ कहाँ पे कौन से राज्य में है? तो ये अरावली की पहाड़ियाँ राजस्थान के कौन से राज्य में है? राजस्थान राज्य में है। कौन से में है? राजस्थान राज्य में है, ठीक है। और ये सबसे पुरानी चट्टानों से बनी हुई है। और ये जो पहाड़ी है ना, इसकी सबसे ऊंची चोटी कहाँ पे है? तो माउंट आबू में स्थित है। और उसका नाम क्या है? गुरु शिखर। और इसकी ऊंचाई कितनी है? 1722 मीटर इसकी क्या है? ऊंचाई है, ठीक है ना। ये चीज़ आपको इसके बारे में अच्छे से ध्यान रखनी है। और अरावली के पश्चिम की ओर से आ, कौन सी नदी निकलती है? तो अरावली की पश्चिम की साइड से माही और लूनी नदी जो है ना वो भी निकलती है। अब लूनी नदी की बात सुनो, लूनी नदी जो है ना कच्छ के रण में क्या हो जाती है? गायब हो जाती है। और अरावली के देखो, अरावली के अपन ने देख लिया पश्चिम साइड से तो माही और लूनी निकलती है, जबकि अरावली के पूर्व साइड से बनास नदी निकलती है, ये भी ध्यान रख लेना। चलो इतना डिटेल में नहीं जाएंगे, फटाफट से करते हैं वीडियो को कंप्लीट। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है? तो फ्रेंड्स वो है अजंता। अजंता क्या है? महाराष्ट्र में है, ठीक है ना, महाराष्ट्र के औरंगाबाद, ध्यान रखना। नेक्स्ट, अरावली पर्वत श्रेणी, अरावली पर्वत का सबसे ऊंचा जो शिखर है वो कौन सा है? मैंने आपको बताया था गुरु शिखर। और गुरु शिखर जो है इसकी ऊंचाई भी मैंने बताई थी, यहाँ पे देखो 1722 मीटर इसकी क्या है ऊंचाई है। बाकी अरावली से रिलेटेड सारे फैक्ट्स मैंने डिस्कस कर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स देखो ये जो पश्चिमी घाट है ना, पश्चिमी घाट, इसको जाना जाता है सह्याद्री के नाम से, पश्चिमी घाट, ठीक है। चलो नेक्स्ट, यहाँ देखो बोला जा रहा है प्रायद्वीपीय भारत में सबसे ऊंचा पर्वत चोटी जो है ना, सबसे ऊंची, सबसे उच्चतम पर्वत चोटी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत की बात कर रहे हैं हम, तो प्रायद्वीपीय भारत में सबसे उच्चतम पर्वत चोटी कौन सी है? अनाईमुडी, ऑप्शन ए अनाईमुडी, ठीक है, अनाईमुडी। नेक्स्ट, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन स्थल बताइए। आईएएस में पूछा गया क्वेश्चन है। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन स्थल की बात करें तो ये है नीलगिरी पहाड़ियाँ। कौन सी है फ्रेंड्स? नीलगिरी पहाड़ियाँ आपको याद रखना है। Option B most important mark कर सकते हैं आप इसे।
नीलगिरी की पहाड़ियाँ जो है ये कहाँ पे है? तो ये है तमिलनाडु में। कहाँ पे है? तमिलनाडु, ध्यान रखना, ठीक है। जो कि एक कैसा पर्वत है ये नीलगिरी की पहाड़ियाँ? तो ये है ब्लॉक पर्वत, ध्यान रख लेना भाई, क्या नाम याद रखना, ब्लॉक। किस तरह का पर्वत है ये भी पूछ सकते हैं, तो ये है ब्लॉक पर्वत, ठीक है। और ये मुख्यतः ये चार नोकाइट पठार से बनी है। कौन से पठार से बनी है? चार नोकाइट पठार से बनी है। अब ये जो नीलगिरी की पहाड़ी है ना, इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सबसे ऊंची चोटी भी मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, ये देखो नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी जो है ना, डोडा बेटा, तो मैंने यहाँ पे लिखा है डोडा बेटा, ध्यान रखना, ठीक है, डोडा बट्टा। तो ये जो डोडा बट्टा है ना, इसकी ऊंचाई कितनी है? Two six three seven metre इसकी क्या है, ऊंचाई है, ठीक है ना। ये भी थोड़ा सा आपको ध्यान रख लेना, ओके। चलो बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नहीं देखो सबसे ऊंची हो गई, ये चीज ध्यान रखना। और ये दक्षिण भारत की दूसरी सबसे, दक्षिण भारत की देखो मतलब कि ये जो है ना नीलगिरी की पहाड़ी, उसकी तो ये डोडा बेटा सबसे ऊंची है, सबसे ऊंची चोटी। बट दक्षिण भारत की बात करें तो दक्षिण भारत में ये दूसरे नंबर की है। क्यों है? क्योंकि दक्षिण भारत में इससे पहले जो सबसे ऊंची है ना वो है अनाईमुडी। अनाईमुडी की जो ऊंचाई है वो है two six nine six metre. तो मैं उम्मीद करती हूँ दोनों चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ देखो गिरनार पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? गिरनार, अब हम बात कर रहे हैं गिरनार पहाड़ियों की। तो फ्रेंड्स गिरनार की बात करें तो ये कहाँ पे है? ये है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गारो, खासी, जयंतिया ये पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ये है मेघालय में। ये देखो, ये देखो, ये गारो, खासी, जयंतिया ये सारी की सारी कहाँ पे है? तो ये है मेघालय में। कहाँ पे? मेघालय में। निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो ये है अनाईमुडी। अभी तो अपन ने बात की थी, मैंने बताया था ना अभी दक्षिण भारत की कौन सी है। देखो दक्षिण भारत की अनाईमुडी जिसकी ऊंचाई भी मैंने आपको बताई थी 2696 मीटर ऊंची है। और अगर पूछे कि नीलगिरी की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो उस केस में आपका आंसर हो जाएगा डोडा बट्टा, ठीक है, डोडा बेट्टा। तो इसकी ऊंचाई कितनी है ये भी पूछ सकते हैं, तो 2637 मीटर। अब सब क्लियर है। नेक्स्ट, यहाँ देखो नेक्स्ट, इस क्वेश्चन का आंसर दो फटाफट से। क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि भारत एवं म्यांमार के बीच सीमा निर्धारण करने वाली तीन पर्वत श्रेणियां कौन सी हैं? तो ये हैं खासी, पटकोई और अराई कानयोमा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ बोला छोटा नागपुर पहाड़ी की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? ऑप्शंस आपके सामने है। छोटा नागपुर जो है इसके पठार कहाँ स्थित है? रांची में स्थित है। और इसकी सबसे ऊंची चोटी पर्वत चोटी पूछी गई है जो कि है पारसनाथ। कौन सी है? पारसनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ देखो, यहाँ बोला गया है नंदा देवी शिखर जो है ये कहाँ पे स्थित है? तो ये मैंने पहले भी बताया था, उत्तराखंड में है। कहाँ पे है? उत्तराखंड में। नेक्स्ट, केटू के बाद भारत में निम्नलिखित में से कौन सा दूसरे नंबर का सर्वोच्च पर्वत शिखर है? तो मैंने आपसे स्टार्टिंग में अच्छे से डिस्कस किया है कंचनजंगा। देखो मैंने क्या बताया, पहले नंबर पे कौन सा है? केटू, जिसकी ऊंचाई आप देख सकते हो eight six one one metre. अब उसके बाद कौन सा है? कंचनजंगा। कंचनजंगा की ऊंचाई कितनी है? Eight five nine eight metre, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, आपसे बोला गया है कि हिमालय के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई बताओ। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई, माउंट एवरेस्ट के बारे में मैंने बताया था ये कहाँ पे है? नेपाल में है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो भाई इसकी ऊंचाई है double eight four eight metre, याद रखना double eight four eight metre, ये देखो नेपाल में है, ठीक है। नेक्स्ट, यहाँ बोला जा रहा है कि कोडाई कैनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? कोडाई कैनाल की बात कर रहे हैं, कोडाई कैनाल। तो कोडाई कैनाल जो है ना ये स्थित है पालनी पर्वत श्रृंखला पर स्थित है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये क्वेश्चन एसएससी और RAILWAY में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से राज्य में सबरीमाला स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, मार्क करो इस क्वेश्चन को। हमसे बात करी गई है किसके बारे में? सबरीमाला के बारे में। तो सबरीमाला की बात करें ना तो आप नोट कर लेना फ्रेंड्स, सबरीमाला का पूछा गया है जो कि आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए केरल। केरल की कैपिटल क्या है वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, तिरुवनंतपुरम। नेक्स्ट, आपसे बोला गया कि जहाँ पूर्वी घाट पूर्व पश्चिम घाट मिलते हैं, जहाँ पूर्वी घाट और पूर्व पश्चिम घाट मिलते हैं वहाँ निम्न में से कौन सी पहाड़ियाँ स्थित है? तो वहाँ पहाड़ियाँ स्थित है नीलगिरी पहाड़ियाँ। कौन सी है? नीलगिरी पहाड़ियाँ। और ये कहाँ पे है? ये है तमिलनाडु में है। और नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? डोडा बेटा है। नेक्स्ट, ये देखो नीलगिरी पहाड़ी जो है ना इसकी सबसे ऊंची कौन सी है? डोडा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ देखो अब बोला गया नर्मदा और तापी नदियों के मध्य कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो नर्मदा और तापी नदी के मध्य कौन सी पहाड़ी स्थित है? सतपुड़ा पहाड़ियाँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सतपुड़ा, ये जो सतपुड़ा की पहाड़ियाँ है ना, ये कहाँ पे है फ्रेंड्स? ये है मध्य प्रदेश में। कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है ना, ये ध्यान रख लेना। और ये किससे बनी हुई है? ज्वालामुखी चट्टानों से बनी हुई है। और इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ धूपगढ़ी। धूपगढ़ी इसकी सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी ऊंचाई है one three five zero metre, one three five zero metre, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली जो चोटी है वो है सैंडल पीक। कौन सी है? Sandal peak. अब यहाँ देखो, ये जो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में पूछा गया था सैंडल पीक, जिसकी ऊंचाई यहाँ पे दी गई है सेवन थर्टी एट मीटर, ठीक है। नेक्स्ट, अब बोला गया कौन से पर्वत हिमालय श्रृंखला का अंग नहीं है? तो देखते ही आंसर आना चाहिए, आप कह दोगे बिल्कुल आता है अरावली, क्योंकि अरावली के बारे में सारी चीजें मैंने ऑलरेडी आपको सब कुछ डिस्कस कर दिया है, इसीलिए कहती हूँ वीडियो स्टार्टिंग से देखा करो ताकि कुछ भी मिस ना हो। हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी बताओ। हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी, तो हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी की बात करें तो यह है नामचा बरवा। तो आंसर हो जाएगा option A Namcha Barwa. Next, next Himalaya Parvat Shreni निम्नलिखित में से कौन से राज्य का हिस्सा नहीं है? ये तो देखते ही आ जाएगा। हिमालय पर्वत श्रेणी का पूछा गया है ना, तो राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। बाकी देखो उत्तराखंड, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश इनका हिस्सा आता है, तो आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेवराई पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? सेवराई पहाड़ियाँ जो कि अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो फ्रेंड्स ये स्थित है तमिलनाडु में। कहाँ पे है? तमिलनाडु में स्थित है। और तमिलनाडु में नीलगिरी की पहाड़ियां हैं ना, वो भी स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोला गया है कि उत्तर पश्चिम में स्थित पर्वत का नाम बताओ। उत्तर पश्चिम की बात कर रहे हैं, उत्तर पश्चिम, ये देखो, देखो ये तो अपना हो गया ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये साउथ हो गया और ये नॉर्थ हो गया। उत्तर पश्चिम की बात करिए तो यहाँ पे पूछा गया उत्तर पश्चिम में, तो ये कौन सा है? अरावली। आंसर हो जाएगा अरावली। ये देखो ना फ्रेंड्स, ये इंडिया है, तो ये देखो यहाँ पे तो पूछा गया है, तो ये है अरावली, ठीक है। नेक्स्ट, अब बोला गया है कि ये इस क्वेश्चन को मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, very very important. Edmund Hillary और तेंजिन नोर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट का पर सबसे पहले किस वर्ष में इन्होंने विजय प्राप्त की? यानी एडमंड हिलेरी और तेंजिन नोर्गे जो है ना, इनके द्वारा विश्व की सबसे ऊंची चोटी, विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो वो है माउंट एवरेस्ट। और माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? 8848 मीटर ऊंची है। तो इस पे सबसे पहले इन्होंने विजय प्राप्त की थी कब?
1953 यानी उन्नीस सौ तिरपन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे बोला गया है कि निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है? संसार की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो यह है के टू यानी गॉडविन ऑस्टिन। पहली कौन सी है? संसार का पूछा जाए ना तो संसार में पहली तो माउंट एवरेस्ट हो गई, उसके बाद दूसरे नंबर की के टू यानी गॉडविन ऑस्टिन हो गई और तीसरे नंबर की हो गई कंचनजंगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे बोला है कि हिमालय में हिमरेखा जिसको स्नो लाइन बोलते हैं, तो ये निम्न में से मतलब किसके बीच है? तो हिमालय में हिमरेखा की बात करें तो ये किसके बीच है? तो ये है 4500 से लेकर के 6000 मीटर पश्चिम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बद्रीनाथ अवस्थित है। ऑप्शन है कुमाऊं हिमालय में, मध्य हिमालय में, हिमाद्री में या फिर ट्रांस हिमालय में। बद्रीनाथ की बात करें तो ये स्थित है कुमाऊं हिमालय में। अब अपन बात करते हैं कुमाऊं हिमालय की, तो कुमाऊं हिमालय जो है ना इसकी लंबाई है 320 किलोमीटर इसकी लंबाई है और ये सतलज और काली नदी जो है ना उसके मध्य स्थित है। नेक्स्ट, हिमालय का पाद प्रदेश निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? जिसको बोलते हैं ना फुट हिल रीजन, तो ये किस नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है शिवालिक के नाम से। किस नाम से जाना जाता है? शिवालिक के नाम से। तो आंसर हो जाएगा Shivalik, option D. Next, Himalaya की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई? हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई? तो ये हुई टेथिस सागर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार एग्जाम में पूछा हुआ है। देखो क्या है ना कि हिमालय, जहाँ पे आज अपन हिमालय पहाड़ को देखते हैं वहाँ पहले क्या हुआ करता था? वहाँ पहले हुआ करता था टेथिस सागर हुआ करता था। और ये जो टेथिस सागर है ना, इसी के कारण क्या हुआ है, इसकी हिमालय की क्या हुई है, उत्पत्ति हुई है। ठीक है, चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट यहाँ बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सी हिमालय की पर्वत चोटी असम राज्य में स्थित है? तो असम में यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे आना चाहिए ये नामचार बेरवा जो है ना, ये है कहाँ पे, असम में। ठीक है, ये चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये चीज़ थोड़ा सा अच्छे से आपको ध्यान रखनी है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ देखो, यहाँ बोला है कि कार्डेमम पहाड़ी कहाँ स्थित है? कार्डेमम, कार्डेमम की बात करें तो कार्डेमम पहाड़ी कहाँ पे स्थित है? तो कार्डेमम पहाड़ी जो है ना ये है केरल में। कहाँ पे है? केरल में है। नेक्स्ट, यहाँ बोला है कि पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सबसे ऊंचा जो शिखर है वो कौन सा है? पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर की बात करें तो ये है महेंद्रगिरी। कौन सी है? महेंद्रगिरी। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा महेंद्रगिरी जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिमी घाट क्या है?
पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट क्या है? तो पश्चिमी घाट की बात करें तो जो पश्चिमी घाट है ना, ये एक भ्रंश कगार है। क्या है? भ्रंश कगार है। नेक्स्ट, धूपगढ़ चोटी। देखो धूपगढ़ चोटी के बारे में मैंने बताया था ना, धूपगढ़ चोटी जो है वो कौन से रेंज में है? तो धूपगढ़ चोटी का अपन ने बताया था सतपुड़ा रेंज, यानी कि जो सतपुड़ा की पहाड़ियां है ना, सतपुड़ा की पहाड़ियां कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। और इसकी सबसे ऊंची चोटी मैंने कौन सी बताई थी? धूपगढ़ी चोटी बताई थी। इसकी ऊंचाई कितनी बताई थी? 1350 मीटर इसकी क्या बताई थी? ऊंचाई बताई थी। जहाँ पे महादेव पर्वत स्थित है, ये भी ध्यान रखना है। और इसके पूर्वी हिस्सा जो है ना, पूर्वी हिस्से से एक नदी निकलती है और उस नदी का नाम है ताप्ती नदी। नेक्स्ट, सबसे बड़ा हिमनद, सबसे बड़ा हिमनद जो है वो कौन सा है? कंचनजंगा, रुंडन, गंगोत्री या फिर केदारनाथ। तो सबसे बड़ा हिमनद इनमें से कौन सा है? Rundan, option B Rundan. Next question यहाँ पे पूछा गया कि किस पर्वतीय स्थल को सतपुड़ा की रानी कहते हैं? Very very important. Satpura की रानी की बात करें तो ये कहा जाता है पचमढ़ी को, ऑप्शन ए पचमढ़ी। तो यहाँ पे ये आज का अपना टॉपिक कंप्लीट कवर होता है, भारत के प्रमुख पठार और पर्वत, भारत के प्रमुख पर्वत और उनकी चोटियाँ, इससे रिलेटेड जितने भी QUESTIONS थे उनको कंप्लीट अपन ने कवर कर लिया है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकॉन जो है उस पर क्लिक कर ले ताकि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। SCIENCE की बात करें तो SCIENCE का जो रिवीजन सेशन रहेगा टारगेट बैच के नाम से जो चल रहा है वो अपना रहेगा डेली शाम को नौ बजे। और इसका क्या टारगेट है तो कंप्लीट ऑल एग्जाम, सारे जो इंडिया में जितने भी एग्जाम्स होते हैं, चाहे स्टेट लेवल के हो चाहे अपने सेंटर लेवल के हो, सभी एग्जाम्स में पूछे गए questions topic wise. Okay, thank you for watching this video.